बहुजन समाज पार्टी ने पूर्वी उत्तर प्रदेश में अपने हिस्से में गठबंधन से मिली सीटों पर प्रत्याशी घोषित कर दिया है। प्रत्याशी के माध्यम से मायावती ने अपनी सोशल इंजीनियरिंग का पासा भी फेंक दिया है। इसमें पार्टी ने मुस्लिम, पिछड़ा, ब्राह्मण, राजपूत महिला को टिकट देकर क्षेत्र में अपनी राजनीति को स्पष्ट कर दिया है। पार्टी ने भदोही से अपने पुराने ब्राह्मण चेहरे रंगनाथ मिश्रा पर भरोसा जताया है। रंगनाथ मिश्र 1990 के दशक से राजनीति में सक्रिय है। वह औराई विधानसभा से उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ संतानवे, दो हज़ार पाँच और 2007 में चार बार विधायक चुने गए। वह प्रदेश सरकार में गृह, शिक्षा, ऊर्जा, परिवार कल्याण और वन मंत्री जैसे महत्वपूर्ण विभागों को संभाल चुके हैं। आजमगढ़ जनपद की सुरक्षित लालगंज संसदीय सीट से बहुजन समाज पार्टी ने संगीता आजाद को मैदान में उतारा है। वह लालगंज के वर्तमान बसपा विधायक अरिमर्दन आजाद की पत्नी और बहुजन समाज पार्टी के पूर्व राज्यसभा सदस्य गांधी आजाद की पुत्र वधु है। उन्हें समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी की संयुक्त बैठक में लालगंज क्षेत्र का प्रभारी घोषित किया गया था। जौनपुर संसदीय सीट पर पार्टी ने श्याम सिंह यादव को मौका दिया है। पीसीएस श्याम सिंह हरिद्वार, आगरा, मुरादाबाद, गाजियाबाद, नोएडा सहित कई स्थानों पर एसडीएम व एडीएम रह चुके हैं। 2014 में सेवानिवृत्ति के बाद चार साल से बहुजन समाज पार्टी की सक्रिय राजनीति में भूमिका निभा रहे हैं। पार्टी ने जिले की अन्य सीट मछली शहर पर भी एक पूर्व अधिकारी पर भरोसा जताया है। यहां से टी राम यानी कि त्रिभुवन राम प्रत्याशी होंगे। मुख्य अभियंता पद से 2011 में सेवानिवृत्ति के बाद वो बसपा की राजनीति में सक्रिय हुए। 2012 में वाराणसी के अजगरा विधानसभा क्षेत्र से बहुजन समाज पार्टी के विधायक भी चुने गए थे। गाजीपुर लोकसभा से बहुजन समाज पार्टी प्रत्याशी बाहुबली मुख्तार अंसारी के भाई अफजाल अंसारी होंगे। वो उन्नीस से चार बार कम्युनिस्ट पार्टी से विधायक रहे हैं। इसके बाद उन्नीस सौ छियानवे में समाजवादी पार्टी से विधायक बने। 2002 में भारतीय जनता पार्टी के कृष्णानंद राय से हार का सामना करना पड़ा। 2004 व 2009 में गाजीपुर में हार का सामना करना पड़ा। वर्ष 2014 में बलिया लोकसभा चुनाव में कौमी एकता दल से ताल ठोके, लेकिन हार का सामना करना पड़ा। मऊ जनपद की घोसी संसदीय सीट से बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी अतुल राय होंगे। गाजीपुर के मूल निवासी अतुल बड़े ठेकेदार हैं। पार्टी ने इसके साथ ही आसपास की चार अन्य सीटों बांसगांव से सदल प्रसाद, देवरिया से विनोद कुमार जायसवाल, प्रतापगढ़ से अशोक कुमार त्रिपाठी और सुल्तानपुर से चंद्रभद्र सिंह को मैदान में उतारा है।